Ranbir kapoor की मोस्ट अवेटेड फिल्म Shamshera का ट्रेलर रिलीज होते ही विवादों के घेरे में आ गया। सोशल मीडिया पर उठी फिल्म को bycott करने की मांग। दरअसल बात यह है कि ranbir kapoor की मोस्ट अवेटेड फिल्म Shamshera के अंदर एक बार फिर से हिंदू धर्म का मजाक उड़ाया गया है। Shamshera का ट्रेलर रिलीज होते ही लोगों को खूब पसंद आया। इस फिल्म में ranbir kapoor एक डकैत के किरदार में नजर आएंगे और इससे पहले fans ने ranbir kapoor को ऐसे अवतार में कभी नहीं देखा था। वहीं ranbir kapoor के ऑपोजिट विलन के रोल में संजय दत्त भी नजर आ रहे हैं। दो मिनट और उनसाठ सेकंड के ट्रेलर में संजय दत्त की काफी खूंखार छवि दिखाई गई है। लोगों को उनकी दमदार एक्टिंग काफी पसंद आ रही है, लेकिन एक बात जो लोगों को बहुत ज्यादा खटक गई और इससे उनकी भावनाओं को ठेस भी पहुंची है, वो है फिल्म के अंदर संजय दत्त का लुक। संजय दत्त ब्रिटिश जमाने के एक ऐसे दरोगा बने जो बहुत ही खूंखार है और वो लोगों पर अत्याचार करने से पहले एक बार भी नहीं सोचते। यहाँ तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन इस नेगेटिव किरदार का नाम शुद्ध सिंह है, सिंह यानी हिंदू। साथ ही संजय दत्त के माथे पर तिलक है और सिर पर उनके शिखा रखी हुई है, यानी कि हिंदू धर्म में रखी जाने वाली चोटी। इससे ये साफ तौर पर नजर आ रहा है कि हिंदू धर्म के एक व्यक्ति को खलनायक के रूप में दिखाए जाने की कोशिश की गई है। फिल्म के अंदर संजय दत्त चोटी और तिलक के साथ बेरहमी से लोगों को पीटते हुए नजर आ रहे हैं, लोगों पर जुल्म ढाते हुए नजर आ रहे हैं। ये सब देखकर सोशल मीडिया पर fans भड़क गए और उन्होंने फिल्म के अंदर हिंदू धर्म को बदनाम करने और हिंदुओं की इमेज खराब करने पर फिल्म को bycott करने की मांग कर दी है और सोशल मीडिया पर जमकर बॉलीवुड को ट्रोल कर रहे हैं। उनका पूछना है कि आखिर बॉलीवुड हमेशा हिंदुओं को बदनाम करने की कोशिश क्यों करता है और ये पहली बार नहीं है। हाल ही में थोड़े दिन पहले ranbir kapoor की फिल्म ब्रह्मास्त्र का ट्रेलर भी रिलीज हुआ था, जिसके अंदर ranbir kapoor जूते पहने हुए मंदिर के अंदर घंटी बजाते हुए नजर आए। ये देखकर भी लोग काफी भड़क गए थे और उन्होंने बॉलीवुड को उर्दू वुड भी कह दिया था। एक यूजर ने तो बॉलीवुड के ऊपर भड़कते हुए ट्वीट करके लिखा, बॉलीवुड वाले अपनी फिल्मों में अरबों रुपए लगा देते हैं हिंदुओं को बदनाम करने के लिए। क्या यश चोपड़ा कभी एक मौलाना को अपनी फिल्मों के अंदर ऐसे विलन के रूप में दिखाएगा? Hashtag bycott Bollywood, hashtag bycott Shamshera. वहीं एक यूजर ने ट्वीट करते हुए लिखा कि हिंदू धर्म को एक बार फिर से टारगेट किया गया है। वहीं तीसरे ने लिखा कि ऐसा बॉलीवुड वाले हर बार करते हैं, जानबूझकर हमारे हिंदुओं का अपमान करते हैं, हमारी भावनाओं को ठेस पहुंचाते हैं, हमारे देवी देवताओं का मजाक उड़ाते हैं। मतलब हिंदुओं के साथ ऐसा अन्याय क्यों? इतनी बड़ी संख्या में हिंदू होने के बावजूद भी हमारी चुप्पी उनको ऐसा करने का साहस दे रही है। आइए हम लोग एकजुट होकर साथ खड़े हो जाएं। वहीं बहुत से लोगों ने बॉलीवुड की अन्य फिल्मों के विलन्स के फोटो को शेयर किया, जिनमें बॉलीवुड के विलन्स हिंदू देवी देवताओं का गेटअप लिए हिंदू धर्म का मजाक उड़ाते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों, इस पूरे मामले पर आपकी क्या सोच है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें।